Hello students, welcome to CUET Study Capitals. मेरा नाम है वेद प्रकाश और मैं हूं आपकी बायोलॉजी फैकल्टी। आज मैं आपको पढ़ाऊंगा ह्यूमन रिप्रोडक्शन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल। ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमारी लाइफ का भी पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और फॉर सेक्स सेक्स एजुकेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और बच्चों को पता होना चाहिए और इवन सबको पता होना चाहिए। ठीक है, थोड़ा ओवरव्यू होना चाहिए, बट हमें इसको थोड़ा डीप में पढ़ना है। ठीक है, और ये काफ़ी बच्चों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ऐसा लगता है, क्योंकि जब मैं पढ़ता था तब भी काफ़ी प्रॉब्लम होती थी कि कब कौन से हार्मोन की सर्ज आएगी और तब कौन से फॉलिकल्स वगैरह होंगे। खैर उसको छोड़िए, अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम मैं एक ब्लैंक स्लाइड ले लेता हूँ। ठीक है, तो क्या होता है कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल, ठीक है, नाम में मैंने खाली, ठीक है, ऐसा नहीं कि मैन में होती है, फीमेल होती, फीमेल में ही है। फेमिनिस्ट गॉट हार्ट अटैक, इसमें भी वुमेन नहीं है। <laughs> चलिए कोई बात नहीं। अब क्या होगा, देखिए कि हाँ, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल जब शुरुआत होती है, देखिए हमारी बात को समझिए, मेंस्ट्रुअल साइकिल की जब शुरुआत होती है तो उस टर्म को बोलते हैं मेनार्क। ठीक है, उसको बोलेंगे मैन आर्क। ठीक है, मेनार्क। तो ये कौन सी एज में शुरू होती है, ठीक है, अभी कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है कि कौन सी एज में शुरू करती है। हम एक वो बता दे रहे हैं आपको, ठीक है, टेन ईयर्स से लेकर के फिफ्टीन ईयर्स, लास्ट टेन ईयर्स से लेकर फिफ्टीन ईयर्स के बीच में शुरू पक्का हो जाती है। ठीक है, अच्छा ये हो गया मेनार्क। अब ये कभी खत्म भी होगी, तो जब खत्म होती है तो उसे, उसको भी एक टर्म दिया गया है, उसे बोलते हैं मेनोपॉज। उसको क्या बोलते हैं, मेनोपॉज। और मेनोपॉज जो होता है, ठीक है, वो कब आता है, वो आता है फीमेल की लाइफ में 45 से लेकर के 50 इयर्स की एज पर। ठीक है, ऐसी रेंज होती है, इस एज पर आ जाता है। तो मेनार्क समझ गए आप, मेनोपॉज समझ गए, आपको इतना समझ में आ गया कि मेंस्ट्रुअल साइकिल है। ठीक है, अच्छा मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है, अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं कि क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है। जनरली ये जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है ना, जनरली जिसको बात कर रहे हैं, ठीक है, ये 28 डेज की एक साइकिल होती है, 28 डेज की साइकिल होती है। ठीक है, 28 डेज की साइकिल होती है जनरली, ऊपर नीचे भी जा सकती है। ठीक है, वो डिपेंड करता है डाइट पे, हेल्थ पे, फीमेल्स की। ठीक है, तो ये हो गया। अब इसको हम ना पढ़ना शुरू करते हैं कि क्या क्या होता है। अब इसको समझाने के लिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि फॉलिकुलोजेनेसिस किसे कहते हैं, क्योंकि हर किसी का अपना अपना वे होता है पढ़ाने का। मैं सबसे पहले फॉलिकल समझाता हूँ, एटलीस्ट फॉलिकल्स कोई समझ जाता है तो उसे मेरे को आसानी होगी बताने में कि कब मैंने प्राइमरी फॉलिकल बोला, कब क्या होता। ठीक है, तो सबसे पहले बात करेंगे फॉलिकुलोजेनेसिस की। क्या लिखते हैं, फॉलिकुलोजेनेसिस।
ठीक है। फॉलिकुलोजेनेसिस में हमारे पास फॉलिकल्स होते हैं, जैसे आपने नाम तो सुने ही होंगे कम से कम, जैसे प्राइमरी फॉलिकल हो गया, सेकेंडरी फॉलिकल हो गया, टर्शरी फॉलिकल्स हो गया, ग्राफियन फॉलिकल्स हो गए, फिर फिर कॉर्पस ल्यूटियम, वो सब चीजें, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइमरी फॉलिकल की, ठीक है। प्राइमरी प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है। प्राइमरी फॉलिकल जो होता है, सबसे पहले इसके बारे में बता दें, ये जो है जब बेबी बॉर्न करता है, बेबी गर्ल, ठीक है, तो उस टाइम पर, ठीक है, उस टाइम पर ही उसके पास सिक्सटी के से लेकर सिक्सटी के, सिक्सटी थाउजेंड से लेकर के एट्टी थाउजेंड, एट्टी के तक जो ईच ओवरी में, each ovary, remember each ovary लिखा है, ठीक है, ईच ओवरी में इतने प्राइमरी फॉलिकल्स होते हैं, ठीक है। अब जब इतने प्राइमरी फॉलिकल्स होते हैं, इसके बाद हमें क्या करना होता है कि इन फॉलिकल का मैं आपको स्ट्रक्चर बना करके समझाता हूँ, ठीक है, कैसा होता है प्राइमरी फॉलिकल। सबसे पहले प्राइमरी फॉलिकल जो होता है, ऐसे करके अंदर एक होता है प्राइमरी oocyte, oocyte, primary oocyte होता है, ठीक है, और इस प्राइमरी ऊसाइट के बाहर ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर होती है, ठीक है, ये बात याद रखिए, ग्रेनुला, ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर होती है, ठीक है। प्राइमरी ऊसाइट अंदर होता है, ठीक है, और ये क्या, मैंने प्राइमरी फॉलिकल नहीं बोला, मैंने प्राइमरी ऊसाइट बोला है। प्राइमरी ऊसाइट अंदर होता है और बाहर होते हैं ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर, ठीक है, हाँ, ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर होती है, ग्रेनुलोसा सेल की सिंगल लेयर होती है, रिमेंबर सिंगल लेयर रहती है, single layer of granulosa cells. तो इसे हम क्या बोलेंगे, ये जो स्ट्रक्चर आपके सामने रखा हुआ है, इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, प्राइमरी फॉलिकल। अब ये जो प्राइमरी फॉलिकल के अंदर क्या क्या होता है बता दिया मैंने आपको। अच्छा, इसके बारे में एक और इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, पूछी जाती है। ये जो प्राइमरी फॉलिकल होता है ये अरेस्ट हो रखा होता है, अरेस्ट मतलब रुका हुआ, अरेस्ट इन द सेंस रुका हुआ, ठीक है, ये उसी में रुका हुआ है, arrested in diplotene, diplotene stage of meiosis one. याद रखिए डिप्लोटीन स्टेज ऑफ मियोसिस वन में ये अरेस्ट हो रखा होता है, ठीक है। अब आप पूछेंगे डिप्लोटीन स्टेज क्या होती है, मियोसिस क्या होता है। देखिए अब मैं पूरा चैप्टर तो आपको नहीं पढ़ा पाऊंगा, बट इतना समझ लीजिए इसको कि मियोसिस वन पे वो अरेस्ट होता है, आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ा है, ठीक है। तो मियोसिस वन की डिप्लोटीन वाली स्टेज पर ये अरेस्ट हो रखा होता है, इतनी बात समझ गए, ठीक है। तो ये है प्राइमरी फॉलिकल के बारे में, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब क्या होता है, ले लिया होगा आपने, मैं इरेज कर देता हूँ, ठीक है। अब ये जो, हाँ, ये जो ये जो प्राइमरी फॉलिकल था ना, अब इसके ऊपर अब एक्ट करेंगे हार्मोन इसके ऊपर, on this hormonal hormonal activity occurs, ठीक है, जैसे एफएसएच हुआ, एलएच हुआ, या अगर इसके ऊपर अपना काम करेंगे और इसको चेंज करेंगे किसमें, सेकेंडरी फॉलिकल में, ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो अब इस पे इस, इस प्राइमरी फॉलिकल पे हार्मोनल एक्टिविटी होगी, अभी बस इतना याद रखिए, ठीक है। याद रखना ये फॉलिकल्स आपको समझने बहुत जरूरी है, उसके बाद मैं सीधा नाम लूंगा, मैं आपको फिर बताऊंगा नहीं क्या था, क्योंकि मैं अभी बता दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद जो है हमारे पास आएगा सेकंड, सेकेंडरी फॉलिकल। जो सेकेंडरी फॉलिकल होता है ना, वो क्या होता है, देखिए अंदर जो है प्राइमरी oocyte है, मेक मार्क माय वर्ड, अंदर अभी भी प्राइमरी oocyte है, ठीक है। अब ये जो प्राइमरी oocyte है इसके बाहर ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर आएगी, ठीक है, और मोर ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर आएगी, एक नहीं है इस बार, ठीक है, मोर है, देखिए एक नहीं है, ठीक है, मोर ग्रेनुलोसा, ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर आ गई, ठीक है। और फिर और क्या आता है, और भी एक चीज आती है, ठीक है, इसके बाहर एक और लेयर आती है, उस लेयर का नाम होता है थीका, थीका लेयर, उसको हम क्या बोलते हैं, थीका लेयर, थीका की लेयर, ठीक है। और ये जो है अंदर जो मैंने बताया ये, ये, ये जो है ऐसे करके, इनको क्या बोलते हैं, ग्रेनुलोसा, ग्रेनुलोसा की लेयर, ठीक है। और ग्रेनुलोसा के इस, इसमें क्या हुआ है, थीका की लेयर आई है, न्यू थीका लेयर बनी है, ठीक है, मतलब थीका की लेयर बनी है, और ग्रेनुलोसा सेल्स की और ज्यादा लेयर आ गई, ठीक है। अब जो स्ट्रक्चर हमारे पास खड़ा है, और याद रहे अंदर प्राइमरी oocyte है, ठीक है। अब जो स्ट्रक्चर हमारे पास आया है इसको बोलते हैं हम सेकेंडरी फॉलिकल, ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सेकेंडरी फॉलिकल हो गया, हाँ सेकेंडरी फॉलिकल हो गया। अब इसके बाद हमें पढ़ना है टर्शरी फॉलिकल, ठीक है। अभी तक ये अरेस्ट हो रखा है डिप्लोटीन स्टेज पे ऑफ मियोसिस वन, ठीक है। अब हमारे पास आएगा टर्शरी फॉलिकल, तीसरे नंबर पे हमारे पास कौन आया, टर्शरी फॉलिकल, ठीक है। टर्शरी फॉलिकल जो होता है वो कैसा होगा, इसका स्ट्रक्चर बनाना शुरू करते हैं, ठीक है। टर्शरी फॉलिकल का स्ट्रक्चर कैसा होगा, देखिए अंदर जो होगा इस बार है सेकेंडरी oocyte, क्या है, सेकेंडरी oocyte, अब चेंज हुआ है, ठीक है, अब चेंज हुआ है, टर्शरी के अंदर अब आया सेकेंडरी oocyte, ठीक है। इस सेकेंडरी oocyte के बाहर एक लेयर होती है, ठीक है, इस लेयर का जो नाम है वो क्या है, ये जो बाहर मैंने लेयर बनाई है येलो कलर से, इस लेयर का एक नाम है, इस लेयर का नाम ग्रेनुलोसा सेल्स नहीं है, पहले बता दूं, इस लेयर का नाम है कोरोना रेडिएटा, ठीक है। क्या है? कोरोना, कोरोना रेडिएटा, यह है कोरोना रेडिएटा, ठीक है। कोरोना रेडिएटा के बाहर जो है हमारे पास लेयर आती है ग्रेनुलोसा सेल्स की, ठीक है। इसके बाहर हमारे पास लेयर आती है ग्रेनुलोसा सेल्स की, हमारे पास लेयर आई, ठीक है। दिख रहा है? हाँ दिख रहा है, ठीक है। और ये हमने ऐसे बनाया, आप कह रहे होंगे सर आपने बीच में जगह क्यों छोड़ी, किसी कारण से छोड़ी है, ठीक है। हाँ तो एक आई हमारे पास लेयर, ठीक है। देखिए ये बीच में एक कैविटी बन गई ना, है ना। अब देखिए, अब मैं लेबलिंग का, अच्छा हाँ एक और बात, और जो लेयर्स हैं मैं इसको मिटा रहा हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए। देखिए इसके बाहर अब एक लेयर और आती है और फिर इसके बाहर एक और लेयर आती है, ठीक है। उस लेयर का भी नाम बताएंगे, बस देखते जाइए देखते जाइए देखते जाइए। हाँ अब मैं लेबलिंग करता हूँ, इतना समझ में आया। देखिए क्या होता है कि ये जो जो थीका की लेयर थी ना, थीका की लेयर, ठीक है, वो डिवाइड हो चुकी है। तो ये जो बाहर है इसको बोलेंगे थीका, क्या है, थीका, दिख रहा है? मैं जरा इसको दूसरे कलर से लिख देता हूँ, ठीक है। हाँ इसको बोलेंगे हम थीका एक्सटर्ना, बाहर की तरफ है ना, तो ये हो गई थीका एक्सटर्ना, सिंपल। ये जो अंदर पिंक वाली लेयर है इसको बोलेंगे थीका इंटरना। टर्शरी फॉलिकल के अंदर हमारी थीका की लेयर डिवाइड हो गई, जिसका नाम पड़ा थीका एक्सटर्ना, थीका इंटरना, बाहर वाली थीका एक्सटर्ना, अंदर वाली थीका इंटरना, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, जो हमारी ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर है, ये जो ग्रीन वाली है, G for green, G for granulosa cells, ये ग्रीन वाली है, ठीक है। तो ये, ये है ग्रेनुलोसा की सेल्स, ग्रेनुलोसा सेल की लेयर है, सेल की लेयर है, ठीक है। यह है ग्रेनुलोसा सेल की लेयर। इसके बाद क्या होता है देखिए, सेकेंडरी साइट है कोरोना रेडिएटा, मैंने बता दिया। अब जो ना प्रॉब्लम है कि ये जो अंदर जो कैविटी है, देखिए ये, ये कैविटी ना, ये, ये, ये देखिए, ये, ये, ये कैविटी, ये देखो, ये जो मैं व्हाइट से भरता जा रहा हूँ, ठीक है, ये जो कैविटी है इसका एक नाम होता है, इस कैविटी का, इस कैविटी का जो नाम है, इसका नाम है एंट्रम, कैविटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। टर्शरी फॉलिकल के अंदर कैविटी बनती है, इसका नाम होता है एंट्रम, ठीक है। तो एंट्रम की कैविटी होती है और इसमें क्या भरा हुआ है, ये जो लिक्विड है इसका नाम क्या है, इसका नाम है liquor folliculi, liquor folliculi, liquor folliculi, ठीक है। और ये जो ब्रिज सा बना पड़ा ना, ब्रिज, आ, नहीं ये तो नहीं दिख रहा, ये भी नहीं दिख रहा, इससे लिखता हूँ, हाँ लिक्वर ये लिक्वर फॉलिकल बता दिया। ये जो ब्रिज दिख रहा है, ये, ये वाला, ये, ये ब्रिज, ये जो है, ठीक है, ये जो ब्रिज है ना, इसका भी एक नाम होता है, कहाँ लिखूं इसको, इसको यहाँ लिख देता हूँ, दिख रहा है, हाँ, इसका नाम होता है cumulus, C U M U L O U S, cumulus oophorus. ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, ठीक है, सीधा पूछा जा सकता है इसमें से लेबलिंग वगैरह, तो मैं दोबारा बता देता हूँ। देखिए ये टर्शरी फॉलिकल का स्ट्रक्चर है, तो इसके अंदर सबसे पहले सेकेंडरी साइट चेंज हो चुका है, सेकेंडरी साइट आया, उसके बाहर जो लेयर है ये येलो कलर की, ये है कोरोना रेडिएटा की लेयर, ठीक है, किसकी लेयर है, कोरोना रेडिएटा की अलग लेयर। और कोरोना रेडिएटा के बाहर आते हैं ग्रेनुलोसा सेल्स। ये ग्रेनुलोसा सेल्स जो है इन्होंने आप अपने मतलब बीच में जगह बनाई, कैविटी बनाई, उस कैविटी का नाम है एंट्रम, ठीक है, इस कैविटी का नाम है एंट्रम। कई लोग इसे क्रीसेंट शेप कैविटी भी कहते हैं, जो एंट्रम है, ठीक है, क्रीसेंट, जो क्रीसेंट मून नहीं होता वैसा वाला, ठीक है। तो अब क्या होता है, हाँ, तो अब क्या होता है कि ये जो कैविटी, इस कैविटी के अंदर एक फ्लूइड भरा होता है, ये एंट्रम कैविटी है, उसके अंदर फ्लूइड भरा होता है लिक्वर फॉलिकुलाई, ठीक है, लिक्वर फॉलिकुलाई। और ये ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर है, उसके बाहर थीका की लेयर जो डिवाइड हो चुकी है, सेकेंडरी में खाली थीका की लेयर थी, यहाँ पे आए theca externa, theca interna, simple. और ये जो ब्रिज बना पड़ा है, ये जो ये बीच में जो बना पड़ा है ऐसे मास सेल्स का, इसको बोलते हैं क्यूमुलस ऊफोरस। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, हो गया। हाँ, तो आपको फॉलिकल समझ में आ गया। अब इस फॉलिकल के बाद आता है ग्रेफियन फॉलिकल, ठीक है, ग्रेफियन फॉलिकल भी समझा देते हैं। इसके बाद आता है ग्रेफियन फॉलिकल, ग्रेफियन फॉलिकल समझ आ गया। इसके बाद क्या आता है ग्रेफियन फॉलिकल। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ।
ओके स्टूडेंट्स, वो मुझे थोड़ा सा काम आ गया था, ठीक है। हाँ, ग्राफियन फॉलिकल्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। ग्राफियन फॉलिकल जो होता है, अभी देखो जैसे हमने बनाया था ना, देखो अगेन आपको यहाँ पे सेकेंडरी oocyte बनाना है, सेकेंडरी oocyte, ठीक है। फिर इसके बाहर एक, एक ना देखो यही है हेयर, यहाँ पर एक लेयर आती है, पतली सी लेयर आती है। इस पतली सी लेयर का नाम होता है जोना पेल्यूसिडा। इसका नाम क्या है? जोना पेल्यूसिडा, ठीक है। जोना पेल्यूसिडा के बाहर अब सब कुछ सेम हो जाएगा, जैसे पढ़ाता आ रहा था ना, वो सब कुछ सेम हो जाएगा कि इसके बाहर अब जो लेयर आएगी वो यहाँ पे, यहाँ पे जो येलो से लेयर लिखी पड़ी है ये आती है कोरोना रेडिएटा। मैं अब लिख दे रहा हूँ, ठीक है, मैं पढ़ा चुका हूँ इसलिए मैंने सी आर लिख दिया था, बड़ा बड़ा लिख रहा, कोरोना रेडिएटा, ठीक है। कोरोना रेडिएटा के बाहर यहाँ पर अब ग्राफियन फॉलिकल्स की लेयर आ जाएगी, ठीक है। अगेन ग्राफियन फॉलिकल की लेयर आई, ठीक है। फिर यहाँ पे क्यूमुलस उफो, क्यूमुलस उफोरस बन गया, ठीक है। फिर यहाँ पर अगेन एक कैविटी बनी हुई थी एंट्रम, ठीक है, उसके अंदर लिक्विड भरा पड़ा था जिसे हम बोलते हैं लिक्विड फॉलिकुलाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बाहर लेयर बनानी थी, तो एक हमने बनाई, शिट यार, हाँ, एक हमने लेयर बनाई थीका इंटरना, एक बनाई थीका एक्सटर्ना, और हमारा ग्राफियन फॉलिकल हो गया तैयार। ये ग्राफियन फॉलिकल है, ठीक है। अ, इसमें सिर्फ चेंज क्या था, इसमें चेंज सिर्फ ये था कि अंदर जोना पेलुसिडा की लेयर आ गई और ये फुल्ली मैच्योर्ड है। मार्क माय वर्ड, ये fully matured follicle, follicle to ovulate, ovulation करने के लिए फुली मैच्योर हो चुका है, तो ग्राफियन फॉलिकल्स का ओव्यूलेशन होगा, ठीक है। अब आप फॉलिकल्स समझ चुके हैं, ठीक है। अब मैं सीधा नाम लेना शुरू करूंगा, ठीक है। अब मैं नहीं बताऊंगा कि कौन सा क्या था क्योंकि मैं बता चुका हूं अच्छे से। हाँ, अब क्या करना होता है कि अब हम शुरू करते हैं जो हमारा मेन काम है। फॉलिकल्स आप समझ चुके, ठीक है। अब देखो क्या होता है कि ना दो तरह की साइकिल होती है, जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल चल रही होती है ना तो दो तरह की साइकिल होती है, ठीक है। एक होती है एक होती है ओवेरियन साइकिल, ओवेरियन साइकिल, ठीक है। एक चल रही होती है यूट्रस के अंदर, ठीक है। दो तरह की साइकिल चल रही होती है, एक होती है ओवरी के अंदर, एक होती है यूट्रस के अंदर, ठीक है। दो तरह की साइकिल हो गई, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें कौन से हार्मोन्स वगैरह हैं वो सब मैं बताना शुरू करता हूँ। दो तरह की, दो तरह की साइकिल चल रही होती है साइमल्टेनियसली, यहाँ भी और यहाँ भी चल रही होती है, ठीक है। अब हम करते हैं पढ़ाना शुरू अच्छे से कि कौन सा क्या होता है। ऐसे मानिए कि नहीं, बॉक्स बनाते हैं, बॉक्स बॉक्स बॉक्स। ऐसे समझिए कि ये आपका यूट्रस है, ठीक है। <laughs> बड़ी गंदी ड्राइंग है, कोई बात नहीं, समझिए, ठीक है। अब क्या होगा कि ना देखो क्या होता है कि फेजेस होते हैं। एक फेज होता है, आपने यूएसबी के बारे में सुना है, यहाँ यू की जगह ना, जैसे यूपी हमारे पास शहर है जहाँ हम रहते हैं, ठीक है, इससे आगे पी कर दो, ठीक है, पी कर देंगे आप, तो इसके बाद क्या होगा, एक होगा प्रोलिफरेटिव, प्रोलिफरेटिव फेज, ठीक है, दूसरा होगा सिक्रेटरी, सिक्रेटरी फेज, और फिर ब्लीडिंग फेज। अच्छा एक और बात, यहाँ मैंने ब्लीडिंग फेज लास्ट में लिखा है ना, तो कई लोग कहेंगे कि क्या बोलते हैं सर जब ब्लीडिंग शुरू होती है तभी से तो डे वन गिना जाता है मेंस्ट्रुअल साइकिल का, है ना, सही कह रहा हूँ, तो ये तो पहले आना चाहिए था। हाँ मतलब वो बात भी सही है, बट इट्स लाइक कि साइकिल को ऐसे ही पढ़ते हैं, तो मैं ऐसे ही पढ़ रहा हूँ, ठीक है, और मैं ऐसे ही पढ़ा भी रहा हूँ। तो प्रोलिफरेटिव फेज, सिक्रेटरी फेज और ब्लीडिंग फेज, ठीक है। तो अब क्या होगा, ऐसे मान लो यूट्रस के अंदर साइकिल चल रही थी, ठीक है, यूट्रस साइकिल, तो उसमें क्या होगा, सबसे पहले सेल्स बनने शुरू हुए, ठीक है, क्या हुए, सेल्स बनना शुरू हुए, ऐसे समझिए सेल्स बनना शुरू हुए। हाँ तो यूट्रस के अंदर जो है आपको पता है ना, जो एंडोमेट्रियम होती है भाई, एंडोमेट्रियम होते हैं ना, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, ठीक है, ये सब पता है ना, ये वॉल्स होती है यूट्रस की, ठीक है। तो अब क्या होता है कि सबसे पहले एंडोमेट्रियम थिक होना शुरू होगी, है ना, जैसे जैसे भाई डे बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल आगे बढ़ेगी, इसको थिक होना है। इसको थिक क्यों होना है, क्योंकि यहाँ पे आकर के क्या बोलते हैं, बेबी यहीं तो ग्रो करेगा, इम्प्लांट यहीं पे होगा, ठीक है, तो ये अपने आप को प्रिपेयर कर रही है एज यूजुअल, तो क्योंकि इसे प्रिपेयर करना है। तो अब जब सेल्स ये बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, तो ये किसके इन्फ्लुएंस में बढ़ रहे हैं, ठीक है, तो जो एस्ट्रोजन हार्मोन है ना, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन जो हार्मोन है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि इसकी थिकनिंग होनी शुरू हो, ठीक है। तो जैसे जैसे एंड्रोजन का, एंड्रोजन सॉरी एस्ट्रोजन का अमाउंट बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे एस्ट्रोजन का अमाउंट बढ़ता जाएगा दिन के बीतते बीतते, वैसे वैसे यहाँ पर थिकनिंग होती जाएगी एंडोमेट्रियम की, ठीक है। E for estrogen, E for endometrium, ठीक है। तो एस्ट्रोजन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है एंडोमेट्रियम की थिकनिंग के लिए। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। हाँ, अब क्या होता है कि ना, अच्छा मैं पहले बता दूं, मैं पार्ट्स में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, इनको बाद में जोड़ दूंगा, ठीक है, तो उसको फिर आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, इसलिए ऐसे टेंशन नहीं लेना कि एकदम से कहाँ से आ गया, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये जो सेल्स है ना, हाँ मैं रेड से बनाता हूँ सेल्स, हाँ, अब ये जो सेल्स थे, ठीक है भैया, सेल्स बने हुए थे ना, एंडोमेट्रियम ने हमको थिकनिंग करके दी थी। अब जब एंडोमेट्रियम ने हमको थिकनिंग करके दी थी, तो अब इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर ना बहुत सारी ना ब्लड वेसल्स ऐसे करके ग्रो करने लग जाती हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स ग्रो करने लग जाती हैं, ग्लैंड्स बनने लग जाते हैं, ठीक है भाई, ग्लैंड्स भी तो चाहिए, ठीक है, ग्लैंड्स बनने लग जाते हैं, है ना, ब्लड वेसल्स ग्रो करने लग जाती है, ठीक है। ये होता है, ये किसके इन्फ्लुएंस से होता है? ये होता है प्रोजेस्टेरॉन के हेल्प से, प्रोजेस्टेरॉन, प्रोजेस्टेरॉन के हेल्प से होता है, ठीक है, समझ गए। ये होता है प्रोजेस्टेरॉन के हेल्प से। और प्रोजेस्टेरॉन कौन निकलवाता है? वो कॉर्पस ल्यूटियम निकलवा रहा है, वो सब मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। अभी बस इसको दिमाग में रखिए कि क्या क्या हो रहा है, ठीक है। Estrogen, E for estrogen, E for endometrium की थिकनिंग करवा रहा है ये, ठीक है। एस्ट्रोजन जो आया उसने जाके थिकनिंग करा दी, ठीक है, एंडोमेट्रियम की, तो ये एक ही एस्ट्रोजन का काम हो गया। फिर जो प्रोजेस्टेरॉन था, प्रोजेस्टेरॉन आया, प्रोजेस्टेरॉन ने आकर के इसमें ब्लड वेसल्स को बढ़ाया और जाकर के इसमें ग्लैंड्स को बढ़ाया यूट्राइन वॉल में, और ये काम था प्रोजेस्टेरॉन का, ठीक है। तो प्रोजेस्टेरॉन का हो गया। तो ये जो काम करवाया, ठीक है, ये वाला जो काम था, हाँ ये वाला जो काम था, ये ये वाला देखो, ये वाला, ये एक फेज होगा ना, इसी फेज का नाम है प्रोलिफरेटिव फेज, प्रोलिफरेटिव फेज, इसका नाम क्या है? प्रोलिफरेटिव फेज, क्योंकि ये प्रोलिफरेशन हो रहा है, यहाँ पे सेल्स बढ़ते जा रहे हैं, यहाँ पे एंडोमेट्रियम थिक होती जा रही है, ग्रो करती जा रही है, प्रोलिफरेटिव हो गया, ठीक है। ये वाला जो है, ये वाला जो फेज है, ये वाला, ये वाला जो प्रोजेस्टेरॉन ने करवाया है, ठीक है, इसने क्या करवाया प्रोजेस्टेरॉन ने? ब्लड वेसल्स को बढ़ाया है, ग्लैंड्स को बढ़ाया है, ठीक है। तो इस फेज का नाम पड़ता है क्या है? सिक्रीटरी फेज, सिक्रीटरी फेज, इसका नाम क्या पड़ा, सिक्रीटरी फेज, ठीक है। अब क्या होगा कि जब प्रेगनेंसी नहीं होती है, ठीक है, तो प्रोजेस्टेरोन का लेवल घटेगा, ठीक है, और जैसे ही प्रोजेस्टेरोन का लेवल घटेगा ये पूरी की पूरी एंडोमेट्रियम जो है ये पूरी की पूरी कोलैप्स कर जाएगी, यूँ कहो ये पूरी की पूरी ऐसे शेड होके बाहर आ जाएगी, ठीक है। जैसे ही बाहर आएगी तो ब्लड निकलेगा, ठीक है, इसी को बोलते हैं ब्लीडिंग फेज, ब्लीडिंग फेज, इसको हमने क्या बोला, ब्लीडिंग फेज। तो तीन फेज हुए, सबसे पहले proliferative phase, secretory phase, then bleeding phase. Proliferative phase में क्या हुआ था कि एस्ट्रोजन की मदद से जो एंडोमेट्रियम थी वो थिक हुई थी, ठीक है। फिर प्रोजेस्टेरोन आया, प्रोजेस्टेरोन ने आके उसमें ग्लैंड्स दिए, उसमें आकर ब्लड वेसल की सप्लाई दी, और फिर क्या बोलते हैं उसको बोला सिक्रीटरी फेज। और जब प्रेगनेंसी नहीं हुई तो उसके बाद इस ब्लीडिंग फेज आ गया, ये गिर गया, ठीक है। अब हाँ आपको ये समझ में आ गया, स्क्रीनशॉट लेना ले लो, ऐसे बना लेना, वैसे बहुत गंदा बना दिया है बट हाँ देख लीजिए, ठीक है। अब क्या होता है इसके बाद, अब मैं आपको ग्राफ वगैरह सीधा समझाता हूँ उससे ही, ठीक है, उसकी हेल्प से। जो फॉलिकुलर जेनेसिस अभी पढ़ा था ना, अब उसका यूज आएगा, ठीक है, इसीलिए पढ़ाया था क्योंकि अब मैं लिखूंगा सीधे, अब मैं वैसे बताऊंगा नहीं, ठीक है, और मैं लास्ट में स्लाइड में आपको सब चीज़ दिखा दूंगा, ठीक है, तो उसकी टेंशन मत लेना। हाँ तो ऐसे समझिए, इसको मैं पहले इस पूरे पेज को मैंने दो में बांट लेता हूँ, दो में बांटा, ठीक है। अब क्या होता है, एक साइकिल चल रही है ओवरी में, एक साइकिल चल रही है यूट्रस में, ठीक है, एक साइकिल ओवरी में, एक चल रही है यूट्रस में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पहले नॉर्मल बात करते हैं। सबसे पहले क्या होता है, एक आता है प्राइम, एक होता है प्राइमरी उस, प्राइमरी oocyte, ठीक है। प्राइम, देखो लिखने की जगह नहीं, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा, लिखने की जगह नहीं, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा, ठीक है। तो आपको मैं बोलता जाऊंगा, आप साथ साथ लिखते जाना जो भी हो। सबसे पहले बनेगा प्राइमरी oocyte. ये जो प्राइमरी oocyte था, यही प्राइमरी oocyte जो अभी अरेस्ट हो रखा है, किसमें रखा है, ये रखा अरेस्ट एट मियोसिस वन, इसको एम वन लिख देता हूँ, ठीक है, आप समझ जाना, मियोसिस वन पर ये अरेस्ट हो रखा है, समझ गए, मियोसिस वन पर अरेस्ट है, ठीक है। अब ये, ये यहाँ पे प्राइमरी oocyte है, ठीक है, ये क्या है, प्राइमरी oocyte, ये प्राइमरी लिखा है, वन के ऊपर डिग्री है तो प्राइमरी oocyte है, ठीक है। अब ये जो प्राइमरी oocyte है ये कन्वर्ट होगा किसमें, ये कन्वर्ट होगा प्रीमोर्डियल, प्रीमोर्डियल फॉलिकल, प्राइमोर्डियल फॉलिकल में होगा। और इसके बाद आता है प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है, प्राइमरी फॉलिकल। प्राइमरी फॉलिकल के बाद जो है कन्वर्ट होगा, फिर यहां पे आएगा सेकेंडरी फॉलिकल, थोड़ा बड़ा लिखता हूं, दिख नहीं रहा आपको, ठीक है, सेकेंडरी फॉलिकल, ठीक है। सेकेंडरी फॉलिकल के बाद आएगा टर्शरी फॉलिकल, टर्शरी फॉलिकल के बाद आएगा ग्राफियन फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल के बाद कौन आएगा, ग्राफियन फॉलिकल के बाद आएगा कॉर्पस लुटियम, ठीक है। मेरे पास स्पेस नहीं बच रहा, रुकिए मैं इसको दोबारा से लिखता हूँ, थोड़ा छोटा लिखता हूँ ताकि बात बन पाए, ठीक है। शुरू करते हैं इसको, रुको ज़रा, मैं दोबारा से लिखता हूँ ताकि जगह बचे, मेरे को समझाना है ना ऐसे करके। चलो स्टार्ट करता हूँ मैं शुरू से। ऐसे बोर्ड को बीच में डिवाइड किया, ठीक है। मैं अब इसके बाद क्या करते हैं, हाँ देखना शुरू करिए। सबसे पहले था हमारे पास जो आया, यहां से लिखते हैं, हाँ सबसे पहले था हमारे पास आया था प्राइमरी ऊसाइट, ठीक है, प्राइमरी ऊसाइट आया था। ये जो प्राइमरी ऊसाइट था ये अरेस्ट हो रखा था मियोसिस वन पर, ठीक है, मियोसिस वन पर अरेस्ट था। उसके बाद ये अगेन ये प्राइमरी ऊसाइट ही था, ये बताने के लिए मियोसिस वन पर अरेस्ट था। इसके बाद ये बनता है primordial, pre P R primordial follicle, ठीक है, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा पी आर एफ यानी प्रीमोर्डियल फॉलिकल, ठीक है, प्रीमोर्डियल फॉलिकल आप लिख लेना, मैं साथ साथ बोलता जा रहा हूँ, प्रीमोर्डियल फॉलिकल। और प्रीमोर्डियल फॉलिकल के बाद बनता है प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है, प्राइमरी फॉलिकल के बाद बनता है सेकेंडरी फॉलिकल, सेकेंडरी फॉलिकल बना, फिर बनता है टर्शरी फॉलिकल, टर्शरी फॉलिकल के बाद बनेगा ग्राफियन फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल बना। और इसके बाद जो है यहां पर, यहां इस पॉइंट पे आकर के ओव्यूलेशन हो जाएगा, ठीक है। ओव्यूलेशन क्या होगा वो भी बताऊंगा, ठीक, क्या होता है। उसके बाद जो हमारा बनेगा ग्राफियन फॉलिकल के बने बनेगा, ये बन जाएगा कॉर्पस लूटियम, ठीक है, क्या बनेगा, कॉर्पस लूटियम। ये कॉर्पस लूटियम ही था और इसके बाद ये कॉर्पस एल्बाइकन्स बन जाएगा। हो गया, ठीक है। अब मेरी बात समझिए क्या होता है, पूरा का पूरा बहुत ध्यान समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो होना ये है कि सबसे पहले, हाँ, एफएसएच जो होता है ना, एफएसएच हम सब जानते हैं, एफएसएच होता है, एलएच होता है, ठीक है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स होता है और वो एफएसएच वगैरह होते हैं, तो वो गोनेडोट्रोपिक हार्मोन होते हैं, ठीक है। अब जो होता है जो एफएसएच होता है ना, एफएसएच, बात सुनना, एफएसएच ये जो है वर्क करना चाहता है, ठीक है, किस बात करना चाहता है, ये इस पर वर्क करना चाहता है, ये इस पर काम करना चाहता है एफएसएच, मगर इसके पास रिसेप्टर नहीं है, इसके पास रिसेप्टर नहीं है एफएसएच के लिए, ठीक है, तो ये इस पर वर्क नहीं कर पाएगा, अपना काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। फिर एक कोशिश करता है, यार एक काम करो, यहाँ तो काम करो, यहाँ करने की कोशिश करो, मगर इसके पास भी प्रीमोर्डियल फॉलिकल्स के पास भी रिसेप्टर नहीं है जो एफएसएच इस पर वर्क करे, ठीक है, एफएसएच इस पर वर्क नहीं कर पाता। पर ये जो है ये प्राइमरी ऑलिव फॉलिकल पे काम करता है और प्राइमरी फॉलिकल पास रिसेप्टर डेवलप हो जाते हैं और तब ये इस पे काम करता है, तो एफएसएच का वर्क इस पे होता है। इतनी बात समझ में आ गई, सिंपल, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, ये था मैंने बता दिया, ठीक है। उसके बाद क्या बोलते हैं, ये एफएसएच है, काम करना चाहता है, इस पर रिसेप्टर नहीं है, प्राइमरी फॉलिकल पर रिसेप्टर नहीं है, प्राइमरी फॉलिकल पर रिसेप्टर थे, इस पर काम कर देता है, ठीक है। जैसे ही इस पर काम करता है, सुनना बात को ध्यान से, जैसे ही इस पर काम करता है बहुत ज्यादा कम मात्रा में, ठीक है, बहुत ज्यादा कम मात्रा में एस्ट्रोजन निकलता है, ये ई लिखा पड़ा है, क्या निकलता है, एस्ट्रोजन निकलता है। और ये जो एस्ट्रोजन है ना, ये एस्ट्रोजन क्योंकि ये बहुत ज्यादा कम मात्रा में निकला, ठीक है, ये क्या करता है, ये जाकर के नेगेटिव फीडबैक, कैसा नेगेटिव फीडबैक, नेगेटिव फीडबैक देता है एफएसएच को। नेगेटिव फीडबैक का मतलब क्या होता है कि देखो ये जैसे ही निकलेगा ना, ये इसको कम करेगा, ठीक है, इस, इस, इसकी वजह से इस पे काम कर पाया था तो एस्ट्रोजन बना, ठीक है, और ये एस्ट्रोजन ने जाकर के इसको धोखा दे दिया, इस नेगेटिव फीडबैक इसने मैकेनिज्म को शो किया, जिसकी वजह से इसकी नेगेटिव फीडबैक का मतलब इसकी कंसंट्रेशन जितनी बढ़ेगी ये कम होता, ये क्या बोलते हैं, कम होता जाएगा, इसकी कंसंट्रेशन बढ़ेगी ये कम होता जाएगा, ये होता है नेगेटिव फीडबैक का मतलब, ठीक है। तो नेगेटिव फीडबैक इसने दिया कब, जब स्मॉल कंसंट्रेशन ऑफ एस्ट्रोजन निकला, क्या निकला, स्मॉल कंसंट्रेशन ऑफ एस्ट्रोजन, ठीक है, पर ड्यू टू द टाइम ये, ये बढ़ता जाएगा, ये बढ़ता जाएगा, एस्ट्रोजन बढ़ता जाएगा, ठीक है, एस्ट्रोजन बढ़ता जा रहा है। और देखिए अभी मैं आपको पढ़ाया था कि एस्ट्रोजन जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, पीछे डायग्राम पढ़ाया था ना, एस्ट्रोजन जैसे जैसे बढ़ता जा रहा था वहां पर एंडोमेट्रियम जो थी वो थिक होती जा रही थी। तो देखो एंडोमेट्रियम थिक होती जाएगी किसकी वजह से, एस्ट्रोजन की वजह से, समझ में आया। और जब ये एस्ट्रोजन की वजह से थिक होती जाएगी तो ये जाएगा, और ये साथ साथ फॉलिकल्स जो है वो ग्रो करता जा रहा है, ठीक है। जैसे ही फॉलिकल जो है पूरा का पूरा, जब ये एकदम पीक पे पहुंचेगा, ये पीक पे पहुंचेगा तो जाकर के ये काम करेगा एलएच जो है, एलएच और एफएसएच के लिए। जैसे इसकी कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा हुई, ये एलएच और एफएसएच पे पॉजिटिव फीडबैक देगा, ठीक है, पॉजिटिव फीडबैक के मैकेनिज्म पे काम करेगा। पॉजिटिव फीडबैक का मैकेनिज्म क्या होता है कि अब एस्ट्रोजन की कंसंट्रेशन बढ़ेगी तो ये भी बढ़ेगा, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ वो बताता हूं, क्योंकि जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है ना, जो एलएच है, मेनली एलएच जो है वो रिस्पॉन्सिबल होगा कि इस ग्राफियन फॉलिकल से सेकेंडरी oocyte को निकलवाए, जिसको हम ओव्यूलेशन कहते हैं, ताकि कॉर्पस लूटियम बने। भाई ब्रेन को भी तो पता चलना चाहिए ना कि भाई तुम बड़े हो गए हो, ये बड़ा हो गया है। और वो कैसे पता चलेगा? वो इस एस्ट्रोजन की पीक बताती है कि भाई देखो ग्राफियन फॉलिकल बन चुका है, पूरा मैच्योर हो चुका है, अब इसका तुम ओव्यूलेशन करवा दो, ठीक है। यहां तक, यहां तक 14 डे आ चुका है, ठीक है, क्या आ चुका है, फोर्टीन्थ डे आ चुका है, ठीक है। तो एस्ट्रोजन ने अब क्या किया, इस पॉइंट पे आकर के पॉजिटिव फीडबैक दे दिया, पॉजिटिव फीडबैक, पार्ट, पार्टी बदल लिया भाई, पहले नेगेटिव था, जब कंसंट्रेशन ज्यादा हो गई तो ये पॉजिटिव फीडबैक हो गया, ठीक है। तो पॉजिटिव फीडबैक दिया और ये एलएच ने क्या करवाया, इस एलएच ने क्या करवाया, सबसे पहले तो इस ग्राफियन फॉलिकल से यहाँ पे ओव्यूलेशन करवाया, ठीक है। मेरे पास स्पेस नहीं है, आप लिखिए, मैं बता रहा हूं। पहले सबसे पहले इस एलएच ने आकर के इससे ओव्यूलेशन करवाया और, अ, क्या किया कि ओव्यूलेशन, मैं चलो यहां लिखता हूं, ओव्यूलेशन करवाया, ठीक है, और प्लस फर्स्ट पोलर बॉडी बनाई, फर्स्ट पोलर बॉडी। मेरे पास स्पेस नहीं है, ठीक है, मैं आपको बता दे रहा हूं। और अब ऐसे लिखिए, एलएच और एफएसएच ने, जो एलएच ने, एल सॉरी एलएच ने, एलएच ने, ठीक है, एलएच ने आकर के इसको एफएसएच को हटाता हूं दो मिनट, एफएसएच पे भी किया था उसने पॉजिटिव फीडबैक, बट दिक्कत की बात यह नहीं, जो एलएच होता है ना, वही एलएच जो है, वही जो है वही करवाता है ओव्यूलेशन। तो इस एलएच ने आकर के ग्राफियन फॉलिकल से ओव्यूलेशन करवाया और उसके ओव्यूलेशन में क्या होता है कि जो ग्राफियन फॉलिकल होता है उसके अंदर सेकेंडरी oocyte था, मैंने बताया था ना, वो बाहर निकल जाता है, rupture, rupturing of Graafian follicle होती है, जिसकी वजह से कॉर्पस जो बच गया, अब जो पीछे बच गया उसको बोलेंगे कॉर्पस लूटियम, क्योंकि ये लुट गया भाई, ग्राफियन फॉलिकल लुट गया तभी तो कॉर्पस लूटियम बना, क्योंकि इस पास सेकेंडरी oocyte बचा ही नहीं। तो ओव्यूलेशन हुआ और फिर क्या बना, पहली फर्स्ट पोलर बॉडी बनी। यहां तक समझ में आया, ठीक है, हो गया, ओके। देखो इतना हमारा हो गया ना, यही हमारा मेन काम था, ये साइकिल पूरी हो गई, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ यूट्रस पे आते हैं। कहाँ आते हैं, ये थी हमारे पास ओवेरियन साइकिल, ये ओवरी में चल रहा था, ओवेरियन साइकिल समाप्त हो गई, ठीक है, हाँ। अब इसके बाद होता है, सॉरी, हाँ, अच्छा एक बात बता दूं, ये जो पूरा पूरा फेज चला यहां से लेकर के यहां तक, कहां से लेकर, यहां से लेकर के यहां तक, ये वाला जो फेज है, इसको, इस फेज को हम बोलते हैं, देखो इसमें फॉलिकल चल रहे थे ना, फॉलिकल का काम हो रहा था ना, तो इसे बोलेंगे फॉलिक्यूलर फेज, हो गया, इसको बोलेंगे फॉलिक्यूलर फेज। इसके बाद क्या होता है, ये जो बचा हुआ फेज है इसको क्या बोलेंगे भाई, ये फॉलिकुलर फेज था तो ये फॉलिकल, इसमें फॉलिकल्स थे, फॉलिकुलर फेज हो गया। तो यहाँ पे कॉर्पस ल्यूटियम है, तो ये कौन सा फेज हुआ, ये होगा ल्यूटियल फेज, इसको बोलेंगे हम ल्यूटियल फेज।
समझ में आ गया? इसको बोलेंगे हम ल्यूटियल फेज। तो ये था फॉलिकुलर फेज, ये था ल्यूटियल फेज। तो दो तरह के फेज होते हैं ओवेरियन साइकिल में, एक होता है फॉलिकुलर फेज, एक होता है ल्यूटियल फेज, ठीक है। ल्यूटियल फेज, फॉलिकुलर फेज, आपके फेज पूरे हो गए। देखिए इसको ना लिख लीजिए क्योंकि इसके नीचे मुझे, अ, यूट्रस साइकिल बनाना है, तो मैं इसको मिटाऊंगा। एक बार इसको देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया, ठीक है। मैं फॉलिकुलर फेज को खाली एफ पी लिख दूंगा ताकि आपको समझ में आए कि कौन सा फेज था, ठीक है। हाँ, यहां से यहां तक था ये ल्यूटियल फेज, ठीक है। और यहाँ पे कैसा था, अ, यहाँ पे था ये फॉलिक्यूलर फेज, ठीक है। अब हमको यूट्रस बनाना है। यूट्रस में जो है ना, देखो यूट्रस में है, यूट्रस में होते हैं तीन फेज, ठीक है। अब क्या होगा, मेरी बात सुनना, बात यह है, देखो मैं बताता ना पार्ट्स में पढ़ाऊंगा आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। पार्ट्स में पढ़ाने में ज्यादा अच्छे समझ में आता है। अब देखो क्या हुआ कि यहाँ एस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ रही है, बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है, और हम पीछे पढ़ के आए हैं कि एस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ती है तो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग थिक होती है, ठीक है। तो देखो यहां से एंडोमेट्रियम की लाइनिंग थिक होना शुरू होती है, ठीक है। देखो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग थिक हो रही है, ये देखो ऐसे करके एंडोमेट्रियम की लाइन थिक होती जाएगी और ये एंडोमेट्रियम की लाइन थिक हो गई, ठीक है। बहुत सारे सेल्स बन गए, बहुत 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 सारे सेल्स बन गए, ये बहुत सारे सेल्स बन गए। तो देखो एस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ रही है तो यहाँ पे एंडोमेट्रियम थिक हो रही है, इतना समझ में आया, ठीक है, ओके, एस्ट्रोजन हो गया। अब क्या हुआ कि इस फेज को जो हमने बोला है ये वाला फेज है भाई, हमारे पास कौन सा था, प्रोलिफरेटिव फेज था, ठीक है, सिक्रेटरी फेज था, बिल्डिंग फेज था। तो ये कौन सा फेज हुआ, इसको हम बोलेंगे भाई, देखो मैंने बताया था वहां पे, अ, प्रोलिफरेटिव फेज है ये, प्रोलिफरेटिव फेज, प्रोलिफरेट कर रही है, प्रोलिफरेट मतलब कि सेल्स बढ़ रहे हैं इसमें एंडोमेट्रियम में, ये हो गया खत्म, प्रोलिफरेटिव फेज हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, प्रोलिफरेटिव फेज है, इसके बाद देखो, देखो बहुत सिंपल है, मैं बता रहा हूं ना, उसके बाद ये, ये देखो आ, ऐसे करके, अब देखो सेल्स तो हमारे बने पड़े हैं ना भाई, देखो सेल्स तो हमारे बने पड़े हैं, वो तो हमने, हमने पार्ट्स में पढ़ा था, साइकिल थोड़ा पार्ट्स में चल रही होती है, साइकिल तो साइमल्टेनियसली चल रही होती है, धीरे धीरे करके एक फेज आएगा फिर एक फेज आएगा फिर, हाँ, तो सेल्स हमारे यहाँ पे भरे पड़े थे। अब इस सेल्स के अंदर तुम याद करो, मैंने तुमको बताया था कि अब क्या होगा, यहां पर प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा बढ़ती है, प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा बढ़ती है, पी फॉर प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ेगा, तो यहाँ पे ग्लैंडुलर सेल्स बनेंगे, पीछे बताया था याद होगा, ग्लैंडुलर सेल्स बनेंगे, ब्लड वेसल्स बनेंगी, ठीक है, ब्लड वेसल्स बनेंगी, हुआ, ब्लड वेसल्स बनी, और इसी को हम बोलते हैं सिक्रीटरी फेज, सिक्रेटरी फेज, इसको हमने क्या बोला, सिक्रेटरी फेज। सिक्रेटरी फेज में क्या हुआ कि जो एंडोमेट्रियम बनी पड़ी थी, अब इसके अंदर ग्लैंडुलर, अ, ग्लैंड्स बढ़ने लगे, ठीक है, ब्लड वेसल्स की सप्लाई बढ़नी पड़ी, तो ये हो गया सिक्रेटरी फेज। देखो हमारा ये प्रोलिफरेटिव फेज हो चुका है। फोर्टीन्थ डे के बाद यहाँ पर क्या, ये फोर्टीन्थ डे है, ठीक है, ये कौन सा है, ये जो लाइनिंग बनी पड़ी है ना, ये ओव्यूलेशन की लाइनिंग है, ये फोर्टीन्थ डे है, ठीक है। इस फोर्टीन्थ डे के बाद प्रोजेस्टेरोन की मात्रा बढ़ने लगी। क्या हुआ, क्यों बढ़ने लगी प्रोजेस्टेरोन की मात्रा, क्योंकि यहाँ पर को-, जो ग्राफियन फॉलिकल है वो कॉर्पस ल्यूटियम बदल गया और कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्टेरोन को सिक्रीट करता है, ठीक है, और ये हमारे पास हो गया। अब इसके बाद क्या होगा, जब ये खत्म होगा तो जब ब्लीडिंग शुरू होगी, अब इसके बाद क्या होगा भाई, सीधी सी बात है, प्रेगनेंसी नहीं हुई तो प्रेगनेंसी नहीं हुई तो क्या हुआ, ये पूरा का पूरा शेड कर जाएगी, कर गई शेड, सारा का सारा गिर गया, बेकार हो गया, खत्म, टाटा बाय बाय, गया, हो गया, ठीक है, ये पूरा पूरा हो जाएगा और इसी को हम बोलेंगे ब्लीडिंग फेज। ब्लीडिंग फेज इसी को हम क्या बोलेंगे, ब्लीडिंग फेज। तो proliferative phase, secretory phase, bleeding phase. अब देखो, और ब्लीडिंग फेज जब फर्स्ट डे ऑफ ब्लीडिंग आता है, जब पहली बार ब्लीडिंग आती है, यहाँ पे पहली बार ब्लीडिंग आई होगी, इसीलिए जैसे ही पहली बार जब ब्लीडिंग आएगी, हाँ हाँ, जब पहली, पहले दिन यहाँ पर ब्लीडिंग आती है, तो वहाँ से जब पहले दिन ब्लीडिंग आई तब से हम, अ, मेंस्ट्रुअल साइकिल को गिनना शुरू करते हैं कि जब ब्लीडिंग आई आज पहला दिन मेंस्ट्रुअल साइकिल का, ठीक है। तो ये रही मेंस्ट्रुअल साइकिल, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, ठीक है। जैसे, अ, मेरे पास स्पेस नहीं था तो थोड़ा ऐसा हो गया है, बाकी आप साथ साथ लिखते गए होंगे, ठीक है, समझ में आ गया। अब मैं इसका ग्राफ समझाता हूँ, थोड़ा ग्राफिकल समझ में आ गया। देखिए अब बस ग्राफ रह गया, उसके बाद हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल खत्म हो गई है। ये कितना ईजी था, इतना टफ तो नहीं था, बस पार्ट्स में पढ़ो और हार्मोन्स क्लियर, कोई भी क्वेश्चन आए बनाते जाओ, नो प्रॉब्लम एट ऑल। चलिए ग्राफ बना देते हैं, अगेन से हम बीच में एक लाइन डालते हैं, ठीक है। अब देखो ये रही है, ठीक है। अब क्या होगा देखो, अ, ग्राफ बनाना शुरू करते हैं। हाँ देखो ऐसे करके बनाइए एक बीच में लाइन, ये बीच में लाइन क्या बताती है, ये बताती है ओव्यूलेशन की लाइन बताती है कि इस दिन ओव्यूलेशन हुआ है, फोर्टीन्थ डे। तो देखो क्या होगा कि ऐसे करके एक वो रहेगा, ठीक है। याद रहे मैंने पीक फोर्टीन्थ डे से थोड़ा पहले बनाया है, ठीक है, मैंने उस दिन नहीं बनाया, ना ही उस दिन से ज्यादा बनाया, उस दिन से थोड़ा पहले बनाया, ठीक है। और दूसरा हम बनाते हैं, हाँ दूसरा हम बनाते हैं, देखो समझ में आएगा? एक ये रहा, है ना, कौन क्या है अभी बताता हूँ, टेंशन ना लो, ठीक है। तो देखो रिमेंबर ये न्यूमोनिक्स, देखो एक बात पहले बता दूं, मेरा एक भी न्यूमोनिक्स नहीं होता है, मैं भी टीचर से पढ़ा हूँ, ठीक है, उन्हीं के न्यूमोनिक्स है, मैं दोबारा तो बनाने बैठूंगा नहीं, ठीक है। तो ये मेरे न्यूमोनिक्स पहले याद रखना, मेरा एक भी न्यूमोनिक्स नहीं है, अब कभी मैं बनाऊंगा तो खुद ही बता दूंगा कि मैंने बनाया, मेरा एक भी नहीं है, पहले बता रहा हूँ, ठीक है। हाँ, कहीं आप बोलने लग जाए कि ये तो उन सर का है, उन सर का है, क्योंकि मैं भी उन्हीं से पढ़ा हूँ। हाँ, तो ये क्या है, ये है एल एच, ये एल एच का ग्राफ है। एल एच देखो, इसको याद करना सबसे सिंपल है, लार्ज हेड, ठीक है, लार्ज हेड है ना, देखो लार्ज हेड है ना, ये एल एच है, और देखो ये लार्ज हेड है ना, इसी को हम ना एल एच सर्ज भी कहते हैं। एल एच पूछते हैं एल एच सर्ज क्या होता है, इसी को हम एल एच सर्ज भी कहते हैं। मैंने बताया था ना एल एच आया था तो कॉर्पस ल्यूटियम बना था ग्राफियन फॉलिकल से, तो वो एल एच सर्ज पे होता है। सर्ज क्यों बोला, क्योंकि बहुत ऊपर गया, ठीक है, ऐसे करके लार्ज हेड है। और ये जो बचा कौन, ये स्मॉल हेड, तो इसी एफ एस एच का ग्राफ है, ये किसका है, एफ एस एच का ग्राफ है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, देखो आ, यहाँ बनाते हैं ग्राफ। देखो क्या होता है कि ना ऐसे करके, नहीं रुको, दो पीक लेके आने ना मुझे, तो ये था ऐसे, देखो मेरी बात सुनो, इट्स लाइक दैट कि देखो ये ना ऐसे, ये गया ऐसे और ये गया ऐसे, ठीक है। देखो मैं तुम्हें दिखा भी देता हूँ, है कि नहीं है, देखो सेम है ग्राफ है, है ना, ओके, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अब क्या होता है देखो, कहाँ गया वो स्लाइड, हाँ अब क्या होगा देखो, इसके बाद ना यहां से, हाँ यहां से लेयर उठेगी, ठीक है, और ये ऐसे, इसको थोड़ा और ऐसे बनाना चाहिए ताकि थोड़ा उसके साथ भी चल पाए, लाइक दैट, ठीक है। हाँ अब क्या हुआ देखो, यहां से, यहां से लेयर पहले पैरेलल जाती है और फिर इसका पीक आता है ऐसे और ये चला जाता है, ठीक है कि नहीं है, ठीक है, ठीक है ना, हम्म, हाँ ठीक है, प्रोजेस्टेरोन की पीक, हाँ प्रोजेस्टेरोन की पीक ऊपर ही होती है, ठीक है। अब देखो मेरी बात सुनो, ये है एस्ट्रोजन, ठीक है, कौन है ये, इसे लिख देते हैं, ये जो है, ये ये जो ग्रीन वाला ग्राफ है ना, ये है एस्ट्रोजन का ग्राफ, ठीक, किसका है, एस्ट्रोजन का। और ये जो पिंक वाला ग्राफ है ना, ये है प्रोजेस्टेरॉन का ग्राफ, किसका है, ये प्रोजेस्टेरॉन का ग्राफ है। अब देखो क्या होता है कि ना, मैं आपको बताता जाता हूँ, देखो ये जो पहला पीक आया है, ये जो पहला पीक आया है, ये पहला जो पीक आया है, ये किसकी वजह से आया है, ये है ड्यू टू Due to developed follicle. याद है ना, फॉलिकल जब डेवलप हुआ था पूरा पूरा ग्राफियन फॉलिकल आया था, तो एस्ट्रोजन कितना सारा हो चुका था, या यूँ का एस्ट्रोजन इतना सारा होता तभी, अ, वो सब हुआ था, ठीक है। तो ये किसकी वजह से आया, ये peak due to developed follicle, follicle develop हो चुका है तो एस्ट्रोजन बहुत सारा है, ठीक है। अच्छा तो आप कह रहे हो सर एक बात बताओ, ये फॉलिकल डेवलप हुआ है तो ये, ये पीक किसके लिए? अब देखो क्या होता है कि क्या बोलते हैं, आपने देखा होगा कि जब कोई चीज़ खत्म होने वाली होती है ना, जैसे दिया है वो जब खत्म होने वाला होता है, ठीक है, मोमबत्ती जब बुझने वाली होती है तो एकदम से बहुत ज़्यादा बुझती है, ठीक है, एकदम से बहुत ज़्यादा जलती है फिर बुझ जाती है। ऐसी जब नाली, अ, नाली कह रहा हूँ सॉरी, नल का पानी जब खत्म होने वाला होता है टंकी का, तो लास्ट जो ड्रॉप होती है उसमें बहुत सारा पानी आता है, ठीक है। तो उसी तरह होता है, इसके बाद जितना भी एस्ट्रोजन था ना ये एक साथ निकाल देता है, ये क्या करता है, एक साथ निकाल देता है। तो ये वाली जो पीक आई है ना, ये वाली पीक है due to degenerating follicle, degenerating follicle, ये है ड्यू टू डीजेनरेटिंग फॉलिकल, ये डीजेनरेटिंग फॉलिकल की वजह से, ठीक है। और देखो डीजेनरेटिंग फॉलिकल की वजह से, तो अब देखो एक और, अब देखो इसमें ना सारे सवाल क्लियर हो जाएँगे, ठीक है, कब आपके साथ क्या था, कब आपके साथ क्या नहीं था। देखो ये है लार्ज हेड, देखो जब एलएच ज्यादा है, याद करो एस्ट्रोजन जब ज्यादा हुआ तभी एलएच ज्यादा हुआ, है कि नहीं, जब एस्ट्रोजन ज्यादा हुआ तभी एलएच ज्यादा हुआ, वही हमारे साथ वहां पे हुआ था, ठीक है। और मैंने कहा था कि एफएसएच भी निकलता है, उस पर पॉजिटिव फीडबैक बैक मैकेनिज्म था ना, मगर सर्ज इसकी आती है, इसकी वजह से यही रिस्पॉन्सिबल होता है, तो ये भी है, बट सर्ज एलएच की ही होती है, ठीक है। एस्ट्रोजन ज्यादा था, याद है, प्रोजेस्टेरोन तो कम था, है प्रोजेस्टेरोन कम, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था, एकदम से प्रोजेस्टेरोन बढ़ा था, कब बढ़ा था प्रोजेस्टेरोन, जब हमारा ओव्यूलेशन हो गया था, तो देखो यहाँ प्रोजेस्टेरोन बढ़ा पड़ा है, ठीक है। फिर क्या है, एस्ट्रोजन कम हो रहा था। अच्छा अ-, एक चीज देखो यहाँ पर, और जैसे प्रोजेस्टेरोन बढ़ रहा है, एस्ट्रोजन घट, अ, एस्ट्रोजन घट रहा है, तो ये एलएच का भी लेवल डाउन हो गया, एफएसएच का भी लेवल डाउन हो गया। और ये ही होता है कब, जब चीजें नॉर्मल होती हैं, कब, जब चीजें नॉर्मल होती हैं, ठीक है। अगर प्रेगनेंसी हो जाएगी तो एलएच को तो रहना चाहिए, ठीक है, तो एलएच को रहना चाहिए, वो कैसे रहेगा, वो कैसे रहेगा, अगर हमारे पास ये वाली पीक जो है ना, ये, ये वाली पीक, अगर ये वाली पीक ज़्यादा होती तो, ठीक है, ये वाली पीक अगर ज़्यादा होती तो, देखो ये जितनी ज़्यादा है उतना पीक इसका नहीं है, ठीक है। तो ये, ये इसने थ्रेशोल्ड वैल्यू पा ली, जिसकी वजह से इसने एलएच को बढ़ा दिया, ठीक है। और इसके पास ये थ्रेशोल्ड, ये पीक तो आया, पर ये थ्रेशोल्ड वैल्यू, थ्रेशोल्ड वैल्यू को पार नहीं कर पाया, जिसकी वजह से एलएच और एफएसएच का लेवल नीचे रहा। अगर एलएच और एफएसएच का लेवल ये बढ़ाने में मदद कर देता, इतना, इतना पीक लिया था, ये इसके बराबर भी लिया था ना, तो दोबारा से पीक आती और अगेन ओव्यूलेशन नहीं हो पाता। और ऐसा ही प्रेगनेंसी में होता है, ठीक है। प्रेगनेंसी में क्या होता है भाई, थोड़ा ना जा करके क्या बोलते हैं आपकी, अ, वो क्या कहते हैं, ब्लीडिंग वगैरह हो जाती है, ठीक है। प्रोजेस्टेरोन का लेवल तो मेंटेन रहता है। तो इतना समझ में आ गया। इससे ना आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे, सारी सारी चीज़ें, अ, हो जाएँगी पूरी की पूरी, ठीक है। अच्छा एक और बात बता दूं, अब देखो ये पूरा हो चुका है, जितना ग्राफ व्राफ समझाना था, ठीक है। मेंस्ट्रुअल साइकिल मेन यही है, इसके बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ठीक है। मेंस्ट्रुअल साइकिल से, मेंस्ट्रुअल साइकिल से पहले बता दूं। अच्छा, कुछ को, आ, कुछ लोग जो होते हैं ना, मतलब वो बताते हैं CUET में वैसे इतना पूछा नहीं जाएगा, कॉर्पस ल्यूटियम से पहले कॉर्पस हैमरहेजिकम बनता है, कॉर्पस हैमरहेजिकम किसकी वजह से बनता है, वो ब्लड की वजह से बनता है। और फिर बता देता हूँ फिर भी, देखो कॉर्पस हैमरहेजिकम, ठीक है, ये किसकी वजह से होता है, due to blood, due to blood, ठीक है। इसके अंदर जो क्या, इसमें क्या होता है, देखो ये कॉर्पस हैमरहेजिकम है ना, इसी के अंदर जो है ल्यूटिन प्रोटीन आएगा, ल्यूटिन बनेगा, क्या बनेगा, ल्यूटिन प्रोटीन आएगा, जिसके से बनेगा कॉर्पस ल्यूटियम, और corpus luteum yellow protein, yellow colour का होता है, ठीक है, येलो कलर का होता है, कॉर्पस ल्यूटियम हो गया। अब वो कॉर्पस ल्यूटियम जो है वो बाद में किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉर्पस एल्बाइकन्स, मैंने लिखवाया था। और जो कॉर्पस एल्बाइकन्स होता है वो कैसा होता है, व्हाइट कलर का होता है, कैसा होता है, व्हाइट, इसे व्हाइट बॉडी भी कहते हैं। कॉर्पस हेमरहेजिकम होता है, कॉर्पस हेमरहेजिकम ब्लड की वजह से रेड होता है, उसके बाद ल्यूटिन प्रोटीन बनता है तो कॉर्पस ल्यूटियम बनता है, कॉर्पस ल्यूटियम येलो कलर का होता है, और बाद में वो कॉर्पस एल्बिकन्स बन जाता है, और बाद में वो डीजेनरेट होकर एब्जॉर्ब हो जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। तो यही पूरी की पूरी साइकिल होती है, ठीक है। और हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल यहाँ पे खत्म हो चुकी है, ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल खत्म हो गई है। इसके बाद फिर अगर, अगर प्रेगनेंसी हो जाती है तो फिर क्या बोलते हैं, H C G, H P L, ये सब चीज़ें हमको पढ़नी होती है, ठीक है, वो मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये यहीं तक था, इतना इसको जान लो, इतना काफ़ी है, ठीक है। इसके बाद का जो पार्ट है वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा, सो दैट आप लेक्चर को डाइजेस्ट भी तो कर लेना, ऐसा तो नहीं कि क्या बोलते हैं मैं पढ़ाते चले जाऊं फिर आपको प्रॉब्लम हो जाए। तो मैं आपको स्लाइड्स दिखा देता हूँ, ठीक है, आप स्लाइड्स देख लीजिए, और बाकी जो मैंने समझाया है, है तो वही देखिए, दिखाते हैं, रुको कहाँ है, हाँ देखिए मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है definition of a life cycle है, वुमेन बॉडी वल्नरेबल, ठीक है, these cycle changes occur with women every month, हर महीने होता है, ठीक है, positively pregnancy is called menstrual cycle, ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं। और when an ovum is unfertilised uterus lining sheds, मैंने बताया ना, अगर ओवम अनफर्टिलाइज रह गया, अगर वो उसको स्पर्म नहीं मिला, अनफर्टिलाइज रह गया, तो फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल होगी, ब्लीडिंग वगैरह होगी, वो कैसे कैसे होगी मैं पूरा आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब गर्ल्स के अंदर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, देखो टेन से लेके फिफ्टीन एज पे हो सकती है, ठीक है, जब वो प्यूबर्टी को अटेन करती है, जब शुरुआत होती है उसे मेनार्क कहते हैं, ठीक है, जब एंडिंग होती है उसे मेनोपॉज कहते हैं, ठीक है, एज ऑफ फिफ्टी, ठीक है, फोर्टी फाइव से लेकर फिफ्टी के बीच में, ये आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। अब डिफरेंट फेजेस बहुत सारे होते हैं, फेज कौन कौन से होते हैं दिखाता हूँ। फेज कहाँ है फेज, हाँ फेजेस ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है, अ, इसमें भी नहीं लिखा पड़ा है, ऐसा आगे है। हाँ देखो ल्यूटियल फेज है, ल्यूटियल फेज कैसे कैसे होता है वो मैं सारा आपको बता चुका हूँ, ठीक है। ल्यूटियल फेज के बारे में क्या क्या होता है कि, अ, वहाँ पर कॉर्पस ल्यूटियम बनता है, ल्यूटियल फेज होता है, ठीक है, और फॉलिकुलर फेज होता है, ये सबके फॉलिकल्स वगैरह सबके बारे में बता चुका हूँ आपको, ठीक है। तो स्लाइड्स हैं ये आपको मिल जाएंगी, आप पढ़ना चाहते हैं पढ़ लेना, और जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो हिंदी में पढ़ लेना, समझा मैंने आपको सारा दिया है, ठीक है, ऐसा उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ, देखो है कि नहीं, देखो एफ फॉलिकल्स डेवलप कर रहे हैं, फॉलिकल मैच्योर हो गया, ठीक है, फिर ये डेवलपिंग कॉर्पस ल्यूटियम है, ठीक है, और देखो है ना फोर्टीन देखे जस्ट देखो पीछे फोर्टीन डे से जस्ट पीछे यहाँ पे पीक आया है, ठीक है, ये नहीं कि बाद में आता है, ठीक है, और फिर यहाँ पे मेंसेस आए हैं फर्स्ट डे पे, ये बता चुका था, ठीक है, तो ये सारे के सारे मैं आपको करा चुका हूँ, है ना। तो स्टूडेंट्स कोई डाउट हो, होप आपको मेरे से पढ़ के अच्छा लगा होगा और मुझे आपको पढ़ा करके बहुत अच्छा लगा, ठीक है। Thank you so much students, आपको पढ़ा के बहुत अच्छा लगा, होप आपको भी अच्छा लगा हो। कोई भी डाउट हो प्लीज़ बताइए, ठीक है, और कमेंट जरूर करना, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। Thank you very much students.